चुरा लिया है तुमने जो दिल को।
बीते जमाने की एक glamorous, hot, bold and beautiful actress,
भोर भये पनघट पे मोहे नट खट श्याम।
जो मिस एशिया पैसिफिक का खिताब जीतने वाली पहली भारतीय महिला बनी और पूरी दुनिया में अपनी खूबसूरती का परचम लहराया।
I am a great artist.
70 और 80 के दशक की वो अदाकारा जिन्होंने फिल्म इंडस्ट्री में एक फैशनेबल सेक्सी एक्ट्रेस की पहचान बनाई और लाखों दिलों पर राज किया।
दम और दम मिट जाए गम।
कभी हरे रामा हरे कृष्णा की जेनिस के किरदार में अपनी एक्टिंग का लोहा मनवाया तो कभी सत्यम शिवम सुंदरम की रूपा बनकर सुर्खियां बटोरी।
सत्यम शिवम सुंदरम सुंदरम।
लेकिन क्या आप जानते हैं कि पर्दे पर धूम मचाने वाली इस बोल्ड एक्ट्रेस को एक जाने माने अभिनेता और निर्माता निर्देशक ने सरेआम इतना पीटा था कि वो खून से लथपथ हो गई थी। बेरहमी से पीटने की वजह से उनकी एक आंख हमेशा के लिए डैमेज हो गई, शरीर की कई हड्डियां टूट गईं और उनका चेहरा हमेशा के लिए खराब हो गया। और क्या आप यकीन करेंगे कि इस घटना से वो इतने सदमे में आ गई थीं कि लंबे समय तक उन्हें एंटी डिप्रेशन दवाइयां खानी पड़ी थीं और इसके बाद उनका करियर भी बुरी तरह से डैमेज हो गया था।
मैं मुस्कुराना भूल गई हूँ। अब कभी नहीं मुस्कुरा सकती, कभी नहीं।
तो कौन था वो शख्स जिसने उनके साथ ऐसी घिनौनी हरकत की थी? क्या थी उसकी इस वहशियत की वजह और क्या था उस शख्स का इस अभिनेत्री से रिश्ता?
लोग औरत को फकत जिस्म समझ ले।
बताएंगे और भी बहुत कुछ, आप बने रहिए हमारे साथ।
एक जाने माने एक्टर, डायरेक्टर, प्रोड्यूसर ने मशहूर अदाकारा zeenat aman को सरेआम बुरी तरह से पीटा था, जिससे उनका करियर भी बर्बाद हुआ और उनकी पर्सनल लाइफ भी। कौन था ये शख्स जिसने जानवरों की तरह हरकत की इस जानी मानी अदाकारा के साथ? क्या था उसका zeenat aman से रिश्ता और क्यों उस शख्स ने इस तरह की घटना को अंजाम दिया? आज के अपने शो में हम इसी पर करेंगे बात। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं श्वेता जया और आप देख रहे हैं फिल्मी बातें।
उलझन सुलझे ना, रास्ता सूझे ना,
दोस्तों, zeenat aman की जिंदगी में तूफान लाने वाली उस घटना के बारे में आपको विस्तार से बताऊं उससे पहले चलिए आपको बहुत ही संक्षेप में बताती हूं कि कौन थी zeenat aman और कैसे शुरू हुआ था उनका फिल्मी सफर। zeenat aman का जन्म 19 नवंबर 1951 को महाराष्ट्र के बॉम्बे शहर में हुआ था। उनके पिता अमानुल्लाह खान जाने माने पटकथा लेखक थे और मां का नाम सिंधा खान था। जब ज़ीनत 13 साल की थी तब उनके पिता का साया सर से उठ गया। zeenat aman की स्कूलिंग मुंबई के सेंट जेवियर्स कॉलेज से हुई और फिर लॉस एंजलिस में दक्षिणी कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी से उन्होंने आगे की पढ़ाई की। भारत लौटने के बाद 1970 में उन्होंने ब्यूटी कॉन्टेस्ट में हिस्सा लिया और मिस पैसिफिक एशिया का खिताब जीतने वाली भारत की पहली महिला बनी। ज़ीनत ने अपने करियर की शुरुआत ओपी रल्हन की फिल्म हलचल से की थी और फिर फिल्म हंगामा में काम किया, लेकिन ये दोनों ही फिल्में बॉक्स ऑफिस पर धड़ाम हो गईं। सही मायने में उन्हें सफलता मिली फिल्म हरे रामा हरे कृष्णा से और फिर zeenat aman ने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। डॉन, इंसाफ का तराजू, सत्यम शिवम सुंदरम और कुर्बानी से उन्होंने अभिनय की ऐसी छाप छोड़ी जिसे कभी भुलाया नहीं जा सकता।
आप जैसा कोई मेरी जिंदगी में आए तो बात बन जाए।
दोस्तों, आज हम जिस इंसिडेंट के बारे में आपको बताने जा रहे हैं इसकी शुरुआत हुई थी फिल्म अब्दुल्ला से। यही वो फिल्म थी जिसकी शूटिंग के दौरान इसके अभिनेता Sanjay Khan को प्यार हो गया इसकी अभिनेत्री zeenat aman से। Sanjay Khan पहले से ही एक शादीशुदा बाल बच्चेदार आदमी थे, लेकिन इस फिल्म के दौरान दोनों काफी करीब आ गए।
मैंने पूछा चांद से कि देखा है कहीं मेरे यार सा हसी।
हालांकि तब zeenat aman के ज्यादातर करीबियों का ये कहना था कि Sanjay Khan, जो कि एक फ्लॉप एक्टर थे, वो सुपरहिट एक्ट्रेस zeenat aman को बस इस्तेमाल कर रहे थे और बाद में उन्हें दूध की मक्खी की तरह अपनी जिंदगी से निकाल फेंकेंगे। लेकिन zeenat aman तो उनके इश्क में सब कुछ भुला बैठी थी।
भीगा बदन जलने लगा, मौसम बदलने लगा।
Sanjay Khan और zeenat aman का ये इश्क एक साल तक भरपूर चला। इस एक साल में अब्दुल्ला की शूटिंग खत्म हुई और इसके बाद zeenat aman अपनी अगली फिल्म की शूटिंग के लिए लोनावला चली गईं। ज़ीनत की इस फिल्म को डायरेक्ट कर रहे थे बी आर चोपड़ा साहब। फिल्म में zeenat aman के साथ थे राज बब्बर, दीपक पराशर और पद्मिनी कोल्हापुरी। ये फिल्म एक आइकॉनिक हिट फिल्म है जो 1980 में रिलीज हुई थी। इसका नाम था इंसाफ का तराजू।
हजार ख्वाब हकीकत का रूप ले ले।
ये 3 नवंबर उन्नीस सौ उन्यासी की बात है, जब करीब शाम साढ़े चार बजे zeenat aman लोनावला में इंसाफ का तराजू फिल्म की शूटिंग कर रही थी। वो शॉट दे रही थी, तभी बंबई से ज़ीनत के लिए Sanjay Khan का एक ट्रंक कॉल आया। zeenat aman फोन रिसीव करने गई तो Sanjay Khan ने उनसे कहा कि अब्दुल्ला फिल्म के लिए कुछ शॉट्स दोबारा लेने हैं और इस वजह से उन्हें अभी 4 दिन zeenat aman की डेट्स चाहिए, जिसके लिए उन्हें दोबारा जैसलमेर जाना होगा, जहां अब्दुल्ला फिल्म की शूटिंग हुई थी। zeenat aman ने Sanjay Khan को ये समझाने की कोशिश की कि उनकी सारी dates already B R Chopra को जा चुकी हैं, क्योंकि अब्दुल्ला फिल्म की शूटिंग पूरी हो चुकी थी और तभी उन्होंने चोपड़ा साहब को डेट्स दिए थे। सारा यूनिट भी इसके लिए पहले से ही लोनावला में मौजूद है और इसलिए सबको इस तरह छोड़कर वो अचानक इस तरह बीच से गायब नहीं हो सकती हैं, ये बिल्कुल अनप्रोफेशनल होगा।
बताते हैं कि ये सुनकर Sanjay Khan बुरी तरह से भड़क उठे। उन्होंने कहा कि फिल्म की शूटिंग तो बस बहाना है, तुम बी आर चोपड़ा के साथ वहां पर रंगरलियां मना रही हो। ये सुनने के बाद zeenat aman बुरी तरह से रोने लगी। उन्होंने रोते हुए Sanjay Khan से कहा कि संजय, तुम मेरे बारे में इस तरह की ओछी बातें कैसे कर सकते हो? और इसके बाद भी संजय लगातार उन पर आरोप प्रत्यारोप लगाते रहे और उनकी एक न सुनी। इसके बाद रोते हुए आखिरकार zeenat aman ने फोन रख दिया।
इसके बाद रोती हुई हालत में ही zeenat aman बी आर चोपड़ा साहब के पास गईं और उनसे कहा कि संजय बहुत नाराज हैं और अगर आप इजाजत दें तो बॉम्बे तक जाना चाहती हूं, मैं संजय से बात करके जल्द ही वापस लौट आऊंगी। बता दें कि लोनावला और बॉम्बे के बीच में करीब 100 किलोमीटर की दूरी है और पहले जब हाईवे नहीं था तो इस दूरी को तय करने में तकरीबन 5 घंटे का वक्त लगता था। चोपड़ा साहब को भी लगा कि कुछ पर्सनल प्रॉब्लम होगी, सो जाने की हामी भर दी। उन्होंने कहा जाओ, जाके मैटर सॉल्व करके जल्दी वापस आ जाओ। लेकिन इस समय भला किसी को क्या पता था कि आगे क्या होने वाला है। बताते हैं कि तब zeenat aman अपनी हेयर ड्रेसर फ्लोरी के साथ लोनावला से बॉम्बे के लिए निकल पड़ी। अब उस समय आज की तरह मोबाइल फोन का जमाना तो था नहीं, सो Sanjay Khan से संपर्क नहीं हो पाया और ऐसे में Sanjay Khan से डेट्स पर बात करने और उनकी गलतफहमी दूर करने के मकसद से वो सबसे पहले पहुंची Sanjay Khan के घर। लेकिन पता चला कि Sanjay Khan अपने घर पर मौजूद नहीं हैं। वहां उन्हें बताया गया कि वो बॉम्बे के एक 5 स्टार होटल में पार्टी कर रहे हैं। तो zeenat aman ने सोचा कि वो जब संजय से मिलने के लिए ही यहाँ तक आई हैं तो होटल भी चली चलें और उनसे वहीं पर मुलाकात कर लें। zeenat aman उस 5 स्टार होटल पहुंची और रिसेप्शन से पता करके फाइनली Sanjay Khan से मिली, जो उस होटल के एक प्राइवेट सुइट में पार्टी कर रहे थे। बताया जाता है कि zeenat aman को उस जगह पर देखकर Sanjay Khan आग बबूला हो गए और कहा कि तुम यहाँ पर क्या कर रही हो, क्यों आई हो यहाँ पर। वहां पर Sanjay Khan की पत्नी जरीन खान भी मौजूद थी और पार्टी करने वाले कई फिल्मी सोशल सर्कल की मशहूर नामचीन हस्तियां भी थीं।
उस प्राइवेट सुइट में उस दिन शराब की जैसे नदियां बह रही थीं और Sanjay Khan भी उसमें गोते लगाए हुए थे। जीनत ने कायदे से कहा कि संजय, मैं जरा अकेले में तुमसे बात करना चाहती हूँ, फिर जल्द ही मैं चली जाऊंगी, तुम्हारा ज्यादा वक्त नहीं लूंगी।
बताते हैं कि Sanjay Khan जो कि नशे में धुत थे, वो बगल के एक कमरे में जीनत के साथ गए। जीनत ने ये सोचा कि बात करके वो जो भी मुद्दे हैं उसको क्लियर कर देंगी और उसके बाद शूट पर वापस लोनावाला चली जाएंगी। लेकिन अचानक ऐसा क्या हुआ कि चंद मिनटों में ही, अभी कुछ खास बात भी नहीं हुई थी कि zeenat अमान के चीखने चिल्लाने की आवाज़ उस कमरे से बाहर आने लगी। उनकी हेयर ड्रेसर फ्लोरी जो कि कमरे के बाहर ही खड़ी थी, वो दौड़ते हुए कमरे के अंदर गई। उन्होंने सोचा कि पता नहीं अचानक ऐसा क्या हुआ, और जब वो कमरे में दाखिल हुई तो उनकी नज़रों ने वहाँ जो देखा वो देखकर उनको यकीन नहीं हुआ।
पहले तो वो सन्न रह गईं कि ये क्या हो रहा है। दरअसल Sanjay Khan कमरे में zeenat Aman को बुरी तरह से पीट रहे थे। जो भी सामने मिल रहा था सबका इस्तेमाल कर Sanjay Khan जानवरों की तरह zeenat Aman को पीटते जा रहे थे। फ्लोरी ने जीनत को बचाने की कोशिश की तो इंसान से हैवान बने Sanjay Khan ने उन्हें भी धक्का दे दिया। हालात बेकाबू होता देख फ्लोरी भागते हुए बाहर पार्टी हॉल में गईं और वहां मौजूद लोगों से जीनत को बचाने की मिन्नतें करने लगी। लेकिन आश्चर्य और शर्म की बात ये कि सभ्य समाज के एलीट क्लास के उन लोगों में से कोई भी आगे नहीं आया और जीनत की चीख को सुनते हुए भी जैसे कानों में रुई डाल ली। बताते हैं कि करीब पांच से दस मिनट तक ये तमाशा चलता रहा। फिर फ्लोरी हेयर ड्रेसर दौड़ती हुई होटल के गार्ड्स के पास गईं और उनसे पिट रही zeenat Aman को बचाने के लिए मदद मांगी। फिर कुछ गार्ड्स और होटल स्टाफ ने जाकर Sanjay Khan को रोका और zeenat Aman को उस कमरे से बाहर निकाला। zeenat Aman का चेहरा तब तक पूरी तरह से बिगड़ चुका था। उनके जौ यानी जबड़े की हड्डी टूट चुकी थी, उनकी दाहिनी आंख में गहरी चोट आई थी और उससे बेतहाशा खून बह रहा था। उनके मुंह से भी खून निकल रहा था और वो खून के साथ-साथ आंसुओं में भी पूरी तरह से सनी हुई थी। इस घटना के बाद आठ दिन तक zeenat Aman हॉस्पिटल में बेड पर पड़ी रहीं, दर्द में तड़पती रहीं, कराहती रहीं। वहां उनका इलाज कर रहे थे डॉक्टर ए मस्सा, जो कि बॉम्बे के जाने माने डॉक्टर थे और zeenat Aman के फैमिली फिजिशियन भी थे। उन्होंने zeenat Aman को दिन में तीन-तीन बार एंटी डिप्रेशन मेडिसिन भी दिए, क्योंकि तब zeenat Aman इतने शौक में थीं कि उन्हें कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि उनके साथ क्या हो रहा है।
आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि ये कोई सुनी सुनाई जाने वाली कहानी नहीं है, बल्कि आज भी इसके प्रूफ मौजूद हैं और आप इसे वेरीफाई खुद से कर सकते हैं। zeenat Aman का इलाज कर रहे डॉक्टर का स्टेटमेंट और सिने ब्लीड्स मैगजीन में जो उस समय खबरें छपी थी वो आप इंटरनेट पर आज भी पढ़ सकते हैं।
दरअसल लगभग 40 साल पहले डॉक्टर ए मस्सा ने एक फेमस फिल्मी मैगजीन को डिटेल्स स्टेटमेंट दिया था और जीनत के साथ हुई उस क्रूरता और बर्बरता की दास्तान सुनाई थी। इस मैगजीन को दिए उनके इंटरव्यू को आप आज भी इंटरनेट के जरिए देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। डॉक्टर मस्सा के स्टेटमेंट के मुताबिक Sanjay Khan इस इंसिडेंट के दूसरे दिन zeenat aman से मिलने पहुंचे थे, लेकिन डॉक्टर ने Sanjay Khan को वहां से भगा दिया था। डॉक्टर मस्सा ने एक और बात बताई थी कि कुछ महीने पहले भी Sanjay Khan ने zeenat aman को बुरी तरह से मारा था। उस समय zeenat aman की रिब्स में चोट लगी थी और डॉक्टर ने जीनत को ये एडवाइस किया था कि वो एक्सरे करा लें, क्योंकि उन्हें ये शक था कि zeenat aman की रिब्स टूट गई थी। अब अगर आपको ऐसा लगता है कि ये कोई लवर्स स्टेप था या दो लोगों के बीच में कोई कहा सुनी हो गई थी या एक छोटा सा झगड़ा हो गया था, तो ऐसा बिल्कुल नहीं था, जिसमें एक पति ने अपनी पत्नी को बुरी तरह से पीटा था, इस हद तक कि उसकी जान भी जा सकती थी। अब आप कहेंगे कि ये हस्बैंड वाइफ कैसे हो गए, तो इस इंसिडेंट के बाद में पता चला कि Sanjay Khan ने zeenat aman से जैसलमेर में शादी कर ली थी। पता चला कि 30 दिसंबर 1978 को Sanjay Khan ने zeenat aman से निकाह किया था, जिसके दो गवाह भी थे। ये घटना है 3 नवंबर 1979 की और इस इंसिडेंट के कुछ ही दिन बाद 30 नवंबर 1979 को zeenat aman और Sanjay Khan का डिवोर्स हो गया। इस घटना के सामने आने के बाद कुछ लोगों ने ये कहा कि zeenat aman को एक शादीशुदा 3 बच्चों के पिता के साथ कोई रिश्ता ही नहीं बनाना चाहिए था। तो उसमें यही कहा जा सकता है कि ये एक और बहस का मुद्दा जरूर हो सकता है, लेकिन इस बात से किसी को भी इस चीज की छूट नहीं मिल सकती कि किसी औरत के साथ ऐसी बर्बरता की जाए।
इस घटना पर आज भी जो कोई भी बात करता है वो यही कहता है कि लानत है ऐसे मर्द पर जो कि इस तरह से फिजिकल पावर किसी औरत को दिखाता है, और लानत है ऐसे लोगों पर जो कि इस तरह की घटना को आंखों के सामने होता हुआ भी देखकर खामोश रहते हैं।
ये मार इतनी दर्दनाक थी कि zeenat aman की एक आंख पर उसके निशान आज भी दिखते हैं और इसका उनके करियर पर भी काफी बुरा असर पड़ा। बताते हैं कि तब zeenat aman के करीबियों और कई और लोगों द्वारा ये सलाह दी गई थी कि वो इस घटना को पुलिस में रिपोर्ट करें, लेकिन zeenat aman ने ये कहकर इनकार कर दिया था कि वो Sanjay Khan से बहुत प्यार करती हैं और वो ऐसा सोच भी नहीं सकती। जाहिर है ऐसे में यही कहा जा सकता है कि जीनत ने ऐसा करके तमाम लड़कियों के लिए एक गलत मिसाल पेश की और जुर्म को सहकर उसे और बढ़ावा दिया।
क्योंकि कहा जाता है कि जुर्म अगर करना गलत है तो उसे सहना भी उतना ही गलत है। और इस खास केस में तो zeenat aman बॉलीवुड का जाना माना नाम थी। वो एक सशक्त महिला थी जिनके पास पैसे या किसी और चीज की भी कोई कमी नहीं थी। वो अपने साथ हुई इस ज्यादती के खिलाफ आवाज उठा सकती थी और Sanjay Khan को उनके किए की सजा दिलवा सकती थी, लेकिन फिर भी उन्होंने खामोशी का रास्ता चुना और हमेशा के लिए एक गलत मिसाल पेश की।
तो दोस्तों, आप इस पूरी दास्तान के बारे में क्या कहना चाहेंगे? अपनी बात comment सेक्शन में लिखकर हमें ज़रूर बताइएगा। साथ ही ये भी बताइएगा कि आपको आज का हमारा ये शो कैसा लगा। चलते चलते आपको एक और जानकारी दे दूं कि अगर आप घूमने फिरने के शौकीन हैं तो मेरे दूसरे channel shweta jaya travel vlog की सैर करना मत भूलिएगा। वहां आपको अलग-अलग जगहों, मोन्यूमेंट्स और रिलीजियस प्लेसेस के बारे में पूरी जानकारी मिलेगी। तो चलिए कुछ और अनटोल्ड बॉलीवुड स्टोरीज के साथ अगले एपिसोड में आपसे होगी मुलाकात। फिलहाल मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।